Dear student, we have to discuss about the lifelong learning for the sustainable development. हम गुफ्तगू कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं लाइफ लॉन्ग लर्निंग की, और लाइफ लॉन्ग लर्निंग के अंदर हमें ज़रूरत है गैप आइडेंटिफाई करने की। गैप आइडेंटिफिकेशन करने के बाद हमारे पास जो अगला मरहला है वो है डेवलपिंग कंट्री के प्रॉब्लम्स। डेवलपिंग कंट्री, अब जैसे हमने बात की थी कि हमारे पास लाइफ लर्निंग के लाइफ लॉन्ग लर्निंग के लिए ट्रेनिंग की ज़रूरत है और ट्रेनिंग के लिए हमें फंड्स की ज़रूरत है। अब जब हम फोकस करते हैं डेवलपिंग कंट्रीज़ को, जहाँ पे फंड्स एलोकेशन या रिसोर्सेज जो है हमारे पास कम है, तो अब उसके लिए हमें अल्टरनेट प्रोसीजर देखने पड़ेंगे। यानी ये तो एक बात तय है कि मुझे सेल्फ लर्निंग के ज़रिए या मुझे ट्रेनिंग के ज़रिए मैंने अपने नॉलेज को अपग्रेड करना है। उसके लिए ज़रूर ज़रूरी है कि मुझे कंपेल किया जाए कि मैं सबसे पहले आइडेंटिफाई करूं और आइडेंटिफाई करने के बाद मैं अपना shape of own learning develop करूं। देखें, जब मुझे ये कह दिया जाएगा कि जी आपने ये काम इस तरह परफॉर्म करना है, जब मुझ पर कंपलसरी कर दिया जाएगा तो मुझे सेल्फ लर्निंग की तरफ जाना पड़ेगा, और जब सेल्फ लर्निंग की तरफ जाऊंगा तो फिर मैं अपने रिसोर्सेज को अपने अंदाज में इस्तेमाल करते हुए अपनी ट्रेनिंग को, अपने नॉलेज की अपग्रेडेशन को लेके चलूँगा। जैसे हम बात कर रहे हैं कि अगर इदारा आइडेंटिफाई करेगा, इदारा आपको ट्रेनिंग की तरफ भेजेगा तो उसकी कास्ट बढ़ेगी। कास्ट के ऊपर डेवलपिंग कंट्री के अंदर इसके ऊपर फंड्स एलोकेट करना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि लाजिम बात है हम प्राइमरी एजुकेशन के ऊपर फोकस कर रहे हैं, हम उसके बाद जिन बच्चों के पास कोई फंड्स नहीं है फ्री एजुकेशन की तरफ जा रहे हैं, तो हमारे जितनी भी रिसोर्सेज हैं उनका फोकस वहाँ पर जा रहा है। लाइफ लॉन्ग लर्निंग भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है, लेकिन डेवलपिंग कंट्रीज़ के अंदर उसके ऊपर इतने ज़्यादा फंड्स की अवेलेबिलिटी नहीं है। तो उसके लिए क्या ज़रूरी है? तो उसके लिए पहला मरहला ये ज़रूरी है कि आप लर्नर्स को अलाउ करें to shape their own learning.
और शेप देयर ओन लर्निंग कैसे होगी हमारे पास? उसके लिए हम उसको उस इन्वायरमेंट के अंदर, उस हालात में लेके आएंगे कि वो कंपेल हो जाएगा अपने आप को, अपने नॉलेज को, अपनी लर्निंग को इन्हांस करने के लिए। Over the years, million of the literacy adult education graduates from the diverse background ranging from the prominent political, business and the community leaders to workers in the informal sector have the generated new demands for the further and continuing education. देखिए, हम उसके अंदर बिजनेस एजुकेशन की बात करें, हम उसके अंदर पॉलिटिकल की बात करें, हम उसके अंदर कम्युनिटी लीडर की बात करें, किसी भी हवाले से हम गुफ्तगू करें, हर एक लर्नर को जब तक देयर ओन शेप लर्निंग के ऊपर नहीं जाएगा उस वक्त तक सेल्फ मोटिवेटेड नहीं होगा। और वो सेल्फ मोटिवेटेड कैसे होगा? वो सेल्फ मोटिवेटेड होगा जब उसके ऊपर कंपल्शन आ जाएगी। अब इसके लिए क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है कि हम कुछ इम्प्रूवमेंट, जैसे एजुकेशन सेक्टर की हम बात करते हैं, क्योंकि हमारा फोकस भी एजुकेशन सेक्टर है। एजुकेशन के अंदर हमारे पास एडुकेट रिसोर्सेज अवेलेबल नहीं होते जो कि हम, जिसको हम इन्वेस्टमेंट करें। उसके लिए हमारे पास ज़रूरी है, चाहे वो हमारे पास लीडर्स हैं, हेड टीचर्स हैं, एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं या टीचर्स हैं, हर एक को अपने ही एरिया के अंदर अपने ही प्रोग्राम को डिज़ाइन करना है और डिज़ाइन करने के बाद अपने ही एरिया में उस लर्निंग की तरफ जाना है। और वो जाने के लिए ज़रूरी क्या है कि जब मुझे एडमिनिस्ट्रेटिवली कंपेल कर दिया जाएगा, भाई अगर मुझे एडमिनिस्ट्रेटिवली कह दिया जाएगा कि जी लाइब्रेरी में किताब नहीं है, आपने नेट से डाउनलोड करनी है, तो मुझे मजबूरन नेट से बैठकर उसको सर्च करना सीखना पड़ेगा। आप कहते हैं जी हमारे पास कोई असिस्टेंट नहीं है, आपने खुद स्लाइडें बनानी है, तो मुझे स्लाइडें बनाना सीखना पड़ेगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारा adult education life long learning की तरफ जब हम फोकस करेंगे तो उसके अंदर एक तरीकाकार ये है कि हम उसको इस तरह शेप कर दें कि मैं सेल्फ लर्निंग की तरफ मजबूर हो जाऊं और फिर मैं अपने रास्ते खुद निकालूं। तो ये भी एक तरीकाकार है।